हाई अब्रीवान वेलकम बैक टू मैं चैनल फ्रेंज्स ये देखिए आज हम इस स्वेटर का सेकिंड पार्ट बनाना सीखेंगे कल हमने इसका नीचे का बॉर्डर का पार्ट बनाना सीखा था कि किस तरह से इसका बॉर्डर बनाया जाता है आज हम इसके उपर जो हमने पैटन डाला है वो बनाना सीखेंगे तो इस pattern में जो फंदे लगेंगे उसका measurement 14 के multiple से इसके फंदे होंगे plus 4 फंदे हमने extra रखने होंगे 2 फंदे side में design को equal करने के लिए होंगे और 2 फंदे stitch के लिए होंगे तो चलिए fan बनाना start करते हैं यहां पर मैंने 32 फंदे लिए है 28 फंदे 14 के multiple से लिए है plus 4 फंदे extra लिए है और निचे से मैंने यह simple border बनाया है आप जो भी चाहें वो बना सकते हैं यह दिखे यह इसकी first row है और right side है stitch ऐसे ही उतार लेंगे थागा आगे करेंगे अब यहां से हमारा pattern start होगा दो फंदे उल्टे बनाएंगे one two धागा पीछे करेंगे यह हमारे gap के फंदे है यह हर बार ऐसे ही उल्टे ही बनेगे तो यह दिखे अब हमने क्या करना है यह हमारे four फंदे लेंगे और इनको twist करेंगे इनको हमने right to left twist करना है back loop से दो फंदे आगे लेक कराएंगे और आगे वाले दो फंदे पीछे देखर जाएंगे और four फंदों को सीधा बना लेंगे one two three four दिखे फोर फंदे सीधे बनाएंगे अब eight फंदे सीधे बना लेंगे one two three four five six seven eight यह दिखे स्टार्टिंग का ऐसी छोड़कर यहां से यहां तक हमारे एक pattern complete हो गया है यह दिखे यह हमारा 14 फंदों का pattern है one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाई यह हमारे gap के फंदे हैं और 12 फंदों में हमारी cable बनती है इसमें हमने four फंदे twist के right to left और 8 फंदे सीधे बनाएं हैं फिसे देखिए धागा आगे करेंगे 2 फंदे उल्टे बना लेंगे धागा पिछे करेंगे 4 फंदे twist करेंगे right to left देखिए back loop से 2 फंदे आगे लेकर आएंगे और आगे वाले दो फंदे पिछे लेकर जाएंगे और 4 फंदों को सीधा बना लेंगे 1 2 3 4 फिर 8 फंदे सीधे बनाएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 लास्ट मिंग धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे बना लेंगे एस्टिच सीधा बना लेंगे यह दिखे फर्स्ट राओ complete हो गई है एट्थ राओ है रॉंग साइड एस्टिच ऐसे उतारेंगे धागा पिछे करेंगे अब इस राओ में जो फंदे जैसे दिखाई दे रहे हैं वैसे ही बनाएंगे हर बा 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 उल्टे फंदे अब देखिए फिर से यही एन तक रपीट करेंगे हर राओ में हम यह सेम ही रखेंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे और 12 फंदे उल्टे दो, तीन, चार, पांच, छे, साल, आर, नो, दस, ग्यारा, बार लास्ट में दो फंदे सीधे एस्टिच उल्टा यह दिखेंगे सेकंड राओ कम्प्लीट हो गई है थर्ड राओ है राइट साइड इसे एस्टिच बिर बनाएंगे उतार लेंगे थागा आगे करेंगे उल्टे बना लेंगे धागा पिछे करेंगे अब दिखें दो फंदे ऐसे स्लिप करेंगे और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे धागा आगे करेंगे चारी डालेंगे और फोर फंदे ट्विस्ट करेंगे राइट ट्विस्ट करेंगे इनको बैक लूप से दो फंदे आगे लेकर आएंगे और आगे वाले दो फंदे ऐसे लिच्छे लेकर जाएंगे सीधा बना लेंगे दिखें धागा आगे ही रखना है जाली डालने के लिए और फोर फंदे सीधे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, फिर 6 फंदे सीधे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, स्टार्टिंग का ऐसे छोड़ कर यहां से यहां तक हमारा एक पैटर्न कम्प्लीट हो गया है यह दिखें दो फंदे उल्टे बनाएं और दो फंदे स्लिप करके बैक लूप से दो फंदों का एक पंदा बनाया फिर जाई डाली फोर फंदे ट्विस्ट किये फिर 6 फंदे सीधे बनाएं फिर से देखें धागा आगी करेंगे दो फंदे उल्टे बना लेंगे धागा पिछे करेंगे दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगी करेंगे, जाई डालेंगे, और 4 फंदे टिस्ट करेंगे, केबल बनाएंगे, राइट तू लेफ्ट, दिखें, धागा आगी करके, जाई डालेंगे, और 4 फंदे सीधे बना लेंगे, 2, 3, 4, 6 फंदे सीधे बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, लास्ट में, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, एस्टिच सीधा, यहां से हमारा रिपीट पैटरन स्टार्ट होगा, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, अब यह हमारे जो दो फंदे हमने एक जारी डाली थी, दो फंदों का एक फंदा बनाया था, यह दोनों सीधे बना लेंगे, फिर दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे करेंगे, जारी डालेंगे, और फोर फंदे बनाएंगी त्रिस्ट करके इनको हमने राइट टू लफ्ट ट्रिस्ट करना है यह दिखे अब धागा आगे रखना है जारे डालते हुए फॉर फंदे सीधे बना लेंगे बनाएंगे चार्टिंग कहाँ से चोड़कर यहां सी यहां तक हमारा एक पेटरन कंपली्ट हो गया है इसमें हमने थो फंदे सीधे बना आई जारे डाली फोर फंदों की केबल बनाई और फोर फंदे सीधे बने अब देखे यहाँ पर यह वाले फंदे decrease होते जाएंगे और इस side के फंदे increase होते जाएंगे फिर देखे धागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे बना लेंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे flip करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे थागा आगे करके जाएंगे और फूर फंदे twist करेंगे बैक लूप से इसके सीधा बना लेंगे जाएंगे चालते हुए one, two, three, four, four फंदे सीधे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, धागा आगी करेंगे, दो फंदे लास्ट के उल्टे बना लेंगे, ऐस्टीज सीधा, रिखे, 5th row complete हो गई है, रॉंग साइड सेम ही बुरेंगे, row 7, राइड साइड, ऐस्टीज ऐसे ही उतारेंगे, धागा आगी करेंगे, repeat pattern स्टार्ट करेंगे, 2 फंदे उल्टे धागा पीछे, अब 4 फंदे सीधे बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, फिसे 2 फंदे slip करेंगे, बैक लूप से 2 फंदों का 1 फंदा बनाएंगे, धागा आगी करेंगे, जारी डालेंगे, 4 फंदे टिस्ट कर लेंगे, बैक लूप से 2 फंदे आगे ले कराएंगे, और 2 फंदे पीछे जाएंगे राइड टू लाफ्ट इंद को ट्विस्ट करना है और धाग आगी करके जाड़ी डालते ही फोर फंदे सीधे बना लेंगे लास्ट के दो फंदे ये भी सीधे ही बना लेंगे स्टार्टिंग का ऐसी छोड़कर यहां से यहां तक मारा एक पैटरन कंप्लीट हो गया है फिर से रपीछ करेंगे इसमें हमने 2 फंदे उल्टे बनाए, फिर 4 फंदे सीधे बनाए, फिर 2 फंदों का 1 फंदा जारी डाली, 4 फंदे ट्विस्ट के 2 फंदे सीधे बनाए, फिर से देखें, धागा आगी करेंगे, 2 फंदे उल्टे बना लेंगे, फिर धागा पिछे करेंगे, और 4 फंदे सीधे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, धागा आगे करके जारी डालेंगे और फोर फंदे ट्विस्ट करेंगे जारी डालते हुए फोर फंदे सीधे बना लेंगे लास्ट के दो फंदे, यह भी सीधे ही बना लेंगे लास्ट के दो फंदे उल्टे बनाएंगे, ऐस्टिज सीधा राउ 7, कम्प्लीट हो गई है, राउंग साइड से मही बुनेंगे रो नाइन, राइट साइड, एस्टिज, धागा आगी करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, धागा पिछे करेंगे, अब 6 फंदे सीधे बनाएंगे, धागा आगे करके जाड़ी डालेंगे, और राइट तू लेफ्ट फंदे ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदे आगे लेकर आएंगे, और आगे वाले दो फंदे इछे लेकर जाएंगे, और 4 फंदों को सीधा बना लेंगे, जाड़ी डालते हुए, 1, 2, 3, 4, यह स्टार्टें का ऐसे छोड़कर यहां से यहां तक हमारा एक पैटरन कम्प्लीट हो गया है, यह दिखे, इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए और 6 फंदे सीधे बनाए, फिर दो फंदों को एक फंद बनाया, जाड़ी डाली, 4 फंदे टिस्ट किये, इससे दिखे, धागा का एक फंद बनाएंगे, जाड़ी डालेंगे और 4 फंदे टिस्ट करेंगे, सीधे बना लेंगे, जाड़ी डालते हुए, 1, 2, 3, 4, लास्ट के दो फंदे बना लेंगे, ऐससे सीधा, यह दिखे, रॉन आइन कम्प्लीट हो गई है, रॉंग साइड सीधे, भुनेंगे, रॉ 11, राइट साइड, एस्टिच, धागा आगी करेंगे, यहां से रिपीट पैटरन स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे, अब दिखे, 8 फंदे सीधे बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, दिखे, यह हमारे 4 फंदे ल और बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जारी डालते हुए, दो फंदे लास्ट के सीधे बना लेंगे, चार्टिंग का ऐसी छोड़कर, यहां से यहां तक हमारा एक पैटरन कम्प्रीट हो गया है, यहां पर हमने 8 फंदे सीधे बनाएंगे, और 2 फंदों 7, 8, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जारी डालेंगे, और लास्ट के दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, ऐसी सीधा, यह दिखे, रो 11 कम्प्लीट हो गई है, रोंग साई सीम ही बुनेंगे, यह दिखे, रो 12 कम्प्लीट हो गई है, और हमारा पैटन भी कम्प्लीट हो गए है, फिर से हम इसे फस्ट ट्रॉ से स्टार्ट करेंगे, एक पारापीस की फस्ट ट्रॉ देख लीजिए, कैसे करेंगे, ऐसे उतार लेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटन स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पिछे, फोर फंदे, राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, फोर फंदे सीधी बना लेंगे, वान, टू, ट्री, फोर, फिर एट फंदे सीधे, वान, टू, ट्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, यहां से यहां तक मारा एक पैटरन कम्प्लीट हो गया है, फिर से रपीट करेंगे, थागा आगे, दो फंदे, उल्टे, फोर फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, सीधा बना लेंगे, एट फंदे सीधे बनाएंगे, वान, टू, टू, ट्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, एट, लास्ट के, तो फंदे उल्टे, सीधा बना लेंगे, यह देखिए, फिर से हमारा पैटर्न फस्ट ट्रॉ से स्टार्ट हो गया है, और ऐसे ही बार-बार इसकी वान, टू, ट्वर, और पीट करते जाएंगे, और यह पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा, यह देखिए, तो बहुत ही प्यारा सा यह हमारा स्वेटर बनेगा, तो फ्रेंड, आप भी इसे बनाईए, और अपने एक्सपिरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए, तो मिलते हैं इसके नेक्स पार्ट में, थेंक्यू फ्रेंड फार वाचि मैं वीडियो,